क्या हाल padhle गैंग। आज इस एक वीडियो में यार पूरा का पूरा तुम्हारा writing section स्वाहा होने वाला है। यानी कि हर एक चीज, चाहे वो पत्र हो, sandesh lekhan हो, Anuched lekhan हो, email हो, Swavrit lekhan हो, हर एक lekhan देखने वाले हैं। सिर्फ latest फॉर्मेट के साथ नहीं बल्कि इंपॉर्टेंट लाइंस के साथ, मैजिक लाइंस के साथ, कि तुम ऐसी लाइंस इंक्लूड कर दो अपने writing section में जाके कि एग्जामिनर देखते ही जान जाए कि ये लड़का कोई टॉपर वॉपर टाइप कैटेगरी का लड़का है और तुम्हें फुल मार्क्स इजीली मिल जाए। सब कुछ देखेंगे, एंड तक वीडियो देखना, एक लाइक वाला बटन छेड़ दो। स्टार्ट करते हैं औपचारिक पत्र से। औपचारिक पत्र का मतलब क्या होता है सबको पता है। औपचारिक पत्र का मतलब होता है Formal Letter. देखो जैसे एग्जांपल क्या दिया हुआ है कि आप मेनका गोस्वामी हैं, दिल्ली में रहती हैं। अब मैं क्वेश्चन से क्यों समझा रहा हूं, ताकि तुम समझ जाओ कि कैसे क्वेश्चन को फॉर्मेट करना है आंसर में, क्योंकि वहां पर तुम्हें अपना नाम नहीं लिखना है, जैसा तुम्हें दिया है और एड्रेस वही लिखना है। अगर दिया क्वेश्चन में आप मेनका गोस्वामी, तो तुम्हें मेनका गोस्वामी बनकर लिखना है, एक लड़की बनकर पूरा लेटर लिखना है। दिल्ली में रहती हैं, अपना एड्रेस दिल्ली डालना है। दिल्ली में बढ़ती हुई अपराध वृत्ति की ओर दिल्ली सरकार के अधिकारियों को अध्ययन आकृष्ट करना चाहती हैं कि दिल्ली में अपराध हो रहा है, उसके लिए उनका ध्यान इधर लाना चाहती हैं और इसके लिए समाचार पत्र को, समाचार पत्र के संपादक को एक समाचार पत्र प्रकाशित करने के लिए अनुरोध करना है। देखो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड जो होते हैं hindi में ना, अनुरोध इसका मतलब होता है रिक्वेस्ट करना होता है, आवेदन इसका मतलब होता है क्या, आवेदन का मतलब अप्लाई करना होता है, ठीक है। ये सब hindi के इंपॉर्टेंट वर्ड्स देख लो। अब देखो संपादक का मतलब होता है न्यूज एडिटर, जो मतलब कि न्यूज चैनल के हेड होते हैं ना वो। स्टार्ट कैसे करना है, स्टार्ट करना है सेंडर्स एड्रेस, यानी कि तुम्हारा एड्रेस। अब यहां पे क्या लिखोगे, लोग दिमाग लगाते हैं कि मैं यहां पे लिख दूंगा अपने घर का एड्रेस, अपना घर का एड्रेस लिख दूंगा तीन बटे सात दिल्ली, ऐसे करके कुछ भी नहीं। तुम्हें क्वेश्चन में क्या दिया है, इतना सा कि तुम दिल्ली के हो, ठीक है। तो तुमने क्या करना है, तुम अभी कहाँ बैठ के एग्जाम में लिख रहे हो, एग्जाम हॉल में बैठ के लिख रहे हो ना, इसलिए यहाँ पे लिखना होता है परीक्षा भवन दिल्ली, ठीक है। ये कॉमा जो है यहाँ पे यूज कर भी सकते हो, नहीं भी। मैं रिकमेंड करूंगा कि कोई भी कॉमास पूरे लेटर के ऐसे राइट साइड में, जैसे देखो यहाँ पे कॉमा महोदया, ये हिंदुस्तान, ये सारे कॉमास यूज मत करना, ठीक है। मेरा यही रिकमेंडेशन रहेगा कि कॉमा यूज करने की जरूरत नहीं है, कॉमा मत यूज करो, ठीक है। क्या लिखा, परीक्षा भवन और उसके बाद दिल्ली, जो एड्रेस में दिया था। फिर एक लाइन छोड़ देनी है, ठीक है, एक लाइन छोड़ देनी है। फिर अपना लिख देना है दिनांक। दिनांक कैसे लिखोगे, ध्यान दो, 29 मार्च कॉमा 20XX, ये 20XX वाला फॉर्मेट जरूरी है, इसको इस तरह से ही लिखना है। फिर उसके बाद क्या करना है, एक लाइन और छोड़ देनी है। अब यहां देखो कैसे स्टार्ट करना है। स्टार्ट करना है Formal Letter हमेशा सेवा में श्रीमान संपादक महोदय, दैनिक हिंदुस्तान, नई दिल्ली। अब यहां पर एक चीज तुम्हें इंपॉर्टेंट बता दूं, कई लोग के लेटर में तुमने ये चीज देखा भी होगा लेटर फॉर्मेट के वीडियोस में, कि वो कहते हैं कि सेवा में लिखना है कि नहीं लिखना है। तो पहले सेवा में लिखा जाता था, अब सेवा में लिखना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर लिखोगे, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, तो मार्क्स नहीं कटेगा, ऐसा नहीं कि मार्क्स कट जाएगा, लेकिन अब फॉर्मेट में नहीं रह गया, ठीक है। तो सेवा में नहीं भी लिख सकते हो, ठीक है, मतलब अगर चाहो तो सेवा में मत लिखो। डायरेक्ट कहाँ से स्टार्ट करो, यहाँ से, कि सबसे पहले उस इंसान का पद क्या है, यानी कि पोस्ट क्या है, तो वो क्या है, श्रीमान संपादक महोदय, वो क्या है, संपादक है। फिर कहाँ का है, विभाग क्या है, ठीक है, विभाग कि कहाँ का वो पद है, ठीक है, तो दैनिक हिंदुस्तान का है। फिर उसके बाद एड्रेस क्या है नीचे उसका, नई दिल्ली। फिर एक लाइन छोड़ दी, एक लाइन का गैप दिया और उसके नीचे लिख दिया विषय। विषय बहुत शॉर्ट में लिखना है, जैसे दिल्ली में बढ़ती अपराध वृत्ति के संदर्भ में, संदर्भ मतलब कि उसके रिलेशन में। फिर एक लाइन छोड़ दिया, स्टार्ट किया महोदय से, महोदय या महोदया। अब देखो तुम्हें दिया था कि तुम मेनका गोस्वामी हो, एक महिला हो, तो एक महिला की तरह लिखना है कि मुझे ऐसा लगता है, मैं ऐसा करना चाहती हूँ। देखो चाहती हूँ, इस तरह के एग्जाम्पल्स, इस तरह के वर्ड्स का यूज़ करना है। फिर उसके बाद इसको एक या दो पैराग्राफ में लिख सकते हो, कोई ऐसा ज़रूरी नहीं कि तीन ही पैराग्राफ लिखो। और उसके बाद नीचे एक कंक्लूजन वाली लाइन दो लाइन की लिख देना, जिसमें मेरा केंद्र सरकार तथा पुलिस के अधिकारियों से अनुरोध है कि वे संबंध में कठोरतम कार्रवाई करें, जिससे अपराधियों के मन में भय उत्पन्न हो और वे अपराध करने से पहले दस बार सोचें। फिर उसके नीचे एक बार ज़रूर ये हर बार Formal Letter में धन्यवाद जरूर लिखना है। फिर एक लाइन छोड़ के भवदिया और मेनका गोस्वामी, ये क्या है, जो नेम दिया हुआ है, अगर नहीं दिया है तो क्या लिखोगे, का खा गा। और भवदिया क्यों, क्योंकि फीमेल है, और यही मेल होता तो ये आखिरी का कट जाता है, क्या जाता, भवदीय, ये होता है मेल में यूज, ठीक है। ये तुमने देख लिया Formal Letter. अब उसके बाद आ जाओ जल्दी से अनौपचारिक देख लेते हैं। यह है अनौपचारिक यानी कि Informal Letter. जैसे कि देखो क्वेश्चन में दिया हुआ नाम, आपका नाम अंकित त्यागी है, तुम अंकित त्यागी हो, दुर्घटनाग्रस्त होने के कारण अपने मित्र के बहन के विवाह में उपस्थित नहीं पाओगे, यानी तुम्हारे साथ एक्सीडेंट हो गया, अब अपनी बहन, अपने मित्र के बहन की शादी में नहीं जा पाओगे, उसके लिए कैसे लिखोगे, तो सुनो यहाँ भी स्टार्ट बिल्कुल वैसे ही करना है। देखो सेंडर्स एड्रेस, परीक्षा भवन दिल्ली, एक लाइन छोड़ दी, फिर उसके बाद डेट, वो भी ट्वेंटी एक्सेस वाले फॉर्मेट में, फिर एक लाइन छोड़ दी। अब यहाँ पर कुछ भी जरूरत नहीं है कि पद क्या है, विभाग क्या है, उसका एड्रेस क्या है, ठीक है, ये सब की जरूरत नहीं है। यहाँ पर डायरेक्ट स्टार्ट कर दोगे कैसे, ये लिखकर प्रिय मित्र, और उसके नीचे अपना पार्ट लिखोगे। पहले ऐसे लिख दो, फिर उसके बाद एक कंक्लूजन देना जरूरी होता है, ठीक है, कि इस अवसर में मैं क्यों नहीं आ पाऊंगा, और आखिर में लिख दो तो आप लोगों को शीघ्र ही आकर मिलूंगा। और स्टार्ट कैसे करना है, मधुर स्मृति, कौन सा वर्ड, मधुर स्मृति। या अगर देखो किसी छोटे को लिख रहे हो, जब छोटे को लिख लो तो ये लिख दो मधुर स्मृति या आशीर्वाद, और बड़े को लिख रहे हो तो क्या लिखोगे, एकदम शुद्ध hindi में नमस्कार या फिर प्रणाम, ठीक है। फिर नीचे एक लाइन छोड़ के तुम्हारा मित्र अंकित त्यागी। अब यहाँ मित्र नहीं, हर बार जो भी क्वेश्चन होगा यहाँ पे मित्र बनाया गया तुम्हें, अगर तुम अपने पिताजी को लिख रहे हो तो क्या लिखोगे, तुम्हारा मित्र, तुम्हारा डूड, बे नहीं, आपका पुत्र, तुम्हारा की जगह अगर बड़े हैं तो आप, और यहाँ मित्र की जगह जो भी रिलेशन है उसके नीचे अपना नाम नहीं, जो नाम क्वेश्चन में दिया है, नहीं दिया है तो का खा गा। तो ये था औपचारिक और अनौपचारिक पत्र का फॉर्मेट, और देखा हमने कि किस तरह से लिख सकते हैं। एक और एग्जाम्पल के लिए ये रहा, स्क्रीनशॉट ले लो। चलो आगे बढ़ते हैं अब अगले लेखन पे, जो है Anuched lekhan. Anuched lekhan कैसे दिया होता है? Anuched lekhan यार देखो, पहले एक हेडिंग होगी वैश्विक महामारी कोरोना, सबसे ज्यादा चांस है कि कोरोना वायरस पर ही आए लिखने को। और दिया होगा संकेत बिंदु। संकेत बिंदु क्या होते हैं? सबसे पहले प्रस्तावना, ठीक है, फिर कोरोना वायरस क्या है, फिर कोरोना वायरस का संक्रमण हो जाए तब क्या करना है, ये हो गया पहला, दूसरा, तीसरा, फिर चौथा क्या है, इससे बचाव के उपाय, और पांचवा मास्क कौन पहने और कैसे पहने। तो अब क्या मतलब है कि ये पांचवा को रैंडम लिख सकते हैं कहीं भी? नहीं, इसी सीक्वेंस में चलना है, एक दो तीन चार और पांच, इसी सीक्वेंस में लिखना है हमें, ठीक है, ऐसे बढ़ते हुए वन टू फिफ्थ तक। अब कैसे करना है इसको? क्या इन पांचों के अलग अलग पैराग्राफ ही बना देने? नहीं, पांचों के अलग अलग पैराग्राफ, पांच पैराग्राफ बनाने की जरूरत नहीं है। Anuched lekhan में कई लोग कहते हैं कि हमें एक पैराग्राफ में लिखना है, तो ऐसा नहीं है। सबसे पहले स्क्रीनशॉट ले लो, अगर कोविड पे लिखने को आएगा तो ये एक एग्जाम्पल की तरह तुम्हारी हेल्प करेगा, यहाँ से पॉइंट उठा सकते हो। अब सुनो, पैराग्राफ चेंज कर सकते हो तुम, ठीक है। Anuched lekhan में ऐसा कुछ भी नहीं कि पूरा एक पैराग्राफ में लिखना है, लेकिन एक चीज ध्यान देनी, पूरे सीक्वेंस में चलना है। जो जो पॉइंट दिया, जैसे प्रस्तावना कि कोरोना वायरस है क्या, इसके बारे में इंट्रोडक्शन दो, फिर उसके बाद कोरोना वायरस है क्या उसके डिटेल में थोड़ा सा घुसो, फिर कोरोना वायरस का संक्रमण हो जाए तब क्या करना चाहिए, इसके बचाव के उपाय क्या है, और मास्क कौन पहने और कौन नहीं। अब Anuched lekhan में मेरी क्या tips हैं? स्पेशल tips ये है कि डेट्स एंड डेटा इंक्लूड मत करना। जैसे अब दिमाग में आना कि कोरोना वायरस किस डेट को शुरू हुआ, क्या हुआ, नहीं, इतना नहीं लिखना डेट में हमें, बल्कि फैक्चुअल ना लिख करके क्या लिखना है हमें, फिक्शन। फिक्शन बोलो या फिर बोलो कि हमें बनाकर लिखना है पूरा का पूरा। हम लिटरेचर सब्जेक्ट पे बात कर रहे हैं ना, hindi की बात कर रहे हैं, तो हमें लिटरेचर को ध्यान में रखते हुए लिखना है इन पांचों पॉइंट्स पे। ये नहीं कि उसका पूरा तुम्हें विकीपीडिया छापना है कि किस तारीख को शुरू हुआ, किस तारीख को खत्म, क्योंकि वो करने जाओगे तो काफी गलतियां होने की चांसेस बढ़ जाएंगी। और सिंपल शब्द का इस्तेमाल करना, कोई कठिन शब्द का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। उसी तरह लोकतंत्र और चुनाव यानी कि डेमोक्रेसी पे पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट और चौथा पॉइंट कैसे लिखा गया है, स्क्रीनशॉट ले लो, देख सकते हो पढ़कर बहुत अच्छे तरीके से, बहुत इजी तरीके से स्टार्ट किया गया है। तुम उसमें कई चीज़ें इंक्लूड भी कर सकते हो अनुच्छेद में अच्छा बनाने के लिए, जैसे किसी के दोहे, तुलसीदास जी के दोहे, कबीरदास जी के दोहे, किसी की पंक्तियां, कोई इंपॉर्टेंट लाइन याद आ रही है, जैसे ये कि अब्राहम लिंकन ने क्या कहा था, लोकतंत्र जनता के लिए, जनता द्वारा और जनता का शासन है। तो कुछ भी तुम्हें जो याद आए मन में, ऐसा एक आध इंपॉर्टेंट श्लोक या फिर दोहा कुछ भी ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला क्या है, Swavrit lekhan. ये क्या होता है, बायोडेटा, ठीक है, बायोडेटा की कैसे बायोडेटा अपना लिखना है। अब उसके लिए देखो तुम्हें फॉर्मेट बता देता हूं जल्दी से, बहुत इजी तरीके से तुम्हें याद हो जाएगा, कुछ भी नहीं रटना है। सबसे पहले याद रखो कि ऊपर तुम्हें लिखने को आएगा, देखो यहां से बताता हूं, रुक जाओ, रुक जाओ, ये रहा। ऊपर तुम्हें लिखने को आएगा अपना नाम, ठीक है, अपना नाम, फिर दो नाम, क्या याद करें, एक अपना नाम और फिर दो नाम, फिर जन्मतिथि और फिर दो पते, क्या दो एड्रेस, फिर उसके बाद दो कॉन्टैक्ट के ऑप्शन, ठीक है, ये कार्ड दूरभाष नंबर, ये दो मोबाइल नंबर और email. क्या क्या है देखो, सबसे पहले पहला क्या अपना नाम, फिर पिता का नाम, माता का नाम, फिर जन्मतिथि और फिर दो एड्रेस, वर्तमान पता और स्थायी पता। अब वर्तमान पता क्या है, कोई भी एड्रेस अपना डाल सकते हो रैंडम, और स्थायी पते में क्या लिख दोगे? उपयुक्त। इसका मतलब होता है सेम, कि जो ऊपर है वही। स्थायी पते का मतलब क्या होता है? परमानेंट एड्रेस, और वर्तमान पता का मतलब करंट एड्रेस। फिर उसके बाद क्या लिखना है? उसके बाद एक लाइन थोड़ा सा छोड़ देना और उसके नीचे लिख देना कॉन्टैक्ट ऑप्शन, दो ठो। दूरभाष नंबर था टेलीफोन, जो आपको यूज नहीं करता है उसको मत लिखना, सिर्फ ये दो चीज लिखना। क्या क्या? मोबाइल नंबर और email, मोबाइल नंबर और email रैंडम बना के लिखना। और याद रखना कि कोई भी तुम नंबर वगैरह लिखो तो उसके एंड में एक्स एक्स ऐसे दो डिजिट लिख देना। इससे क्या होता है कि हम डिफाइन नहीं करते, कंफर्म नहीं करते किसी नंबर को। उसके नीचे इंपॉर्टेंट चीज रहती है बायोडाटा में ये शैक्षणिक योग्यताएं, कि तुमने क्या पढ़ाई लिखाई कर रखी है। अब ये क्या लिखना है डिपेंड करेगा क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में दिया गया कि आप बीएड कर चुकी हैं, क्या दिया हुआ है? आप बीएड कर चुकी हैं, आपको hindi अध्यापिका पद के लिए आवेदन करना है। आवेदन का मतलब मैंने बताया था क्या, अप्लाई करना है। किसके लिए? hindi अध्यापिका, hindi का टीचर तुम्हें बनना है। तो अब तुम्हें अगर hindi का टीचर बनना है तो तुम्हारी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए? दस पास होने चाहिए, ट्वेल्थ पास होने चाहिए और तुम्हारी ग्रेजुएशन होनी चाहिए, ठीक है। और इसीलिए कुछ भी हो तीन कॉलम एटलीस्ट बनाने हैं, एक दो तीन। ये फोर्थ वाला नहीं भी इंक्लूड करोगे तो चल जाएगा, ठीक है। तीन। और उसमें क्या क्या लिखना होता है ध्यान दो। सबसे पहले लिखना होता है परीक्षा क्या है, जैसे class 10 है, ट्वेल्थ है, बीए कर रखा है तुमने ग्रेजुएशन में। फिर वर्ष क्या, किस साल में किया था वो लिख देना है, कोई भी रैंडम साल। फिर कौन से विद्यालय या महाविद्यालय से, तो महावीरेश्वरी पब्लिक स्कूल या फिर डीएवी कॉलेज से। फिर विषय क्या था, तुमने कौन सा विषय लेके करा, उसका विषय hindi में लिखना है, यानी कि साइंस लिख के चले आए। फिर श्रेणी क्या थी, यानी कि तुम्हारी क्या पोजीशन आई, क्या कैटेगरी है, जैसे ए वन बी वन होता है ना, उस जमाने में होता था द्वितीय तृतीय तृतीय प्रथम, तो सब में प्रथम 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 डाल देना और परसेंट सब में एट्टी परसेंट के आसपास लिख देना। फिर देखो अभी हमने क्या देखा है ये कि ऊपर का क्या फॉर्मेट रहेगा, फिर नीचे शैक्षणिक योग्यता डालनी है जिसमें तीन कॉलम जरूरी है, एक दो तीन। फिर उसके बाद ये क्या है, अन्य संबंधित योग्यताएं कि और तुमने अगर कोई एक्स्ट्रा टैलेंट है तो वो लिख सकते हो। फिर उपलब्धियां कि अगर कोई अवार्ड अवार्ड जीता है, जैसे यहाँ पर मैं तुम्हें अगर सलाह दूं तो लिख देना यहाँ पर कि निबंध लेखन में मैंने कंपटीशन में जीता था, ठीक है, निबंध प्रतियोगिता में, ऐसे करके कोई भी फर्जी दो तीन प्रतियोगिता बना के लिख देना। और उसके बाद कि तुम्हारे पास कोई रुचियां हैं, ठीक है, कोई रुचि यानी कि कोई हॉबिट है, हैबिट, ये लिख भी सकते हो नहीं भी। इसने अपनी क्या हैबिट लिखी कि मैं समाचार पत्र को नियमित पढ़-, पढ़ती हूँ, यानी कि रोज समाचार पढ़ती हूँ। फिर उसके बाद ये इंपॉर्टेंट होता है संदर्भित व्यक्तियों का विवरण। क्या मतलब कि ऐसे व्यक्तियों का नाम जिनका तुमने ऊपर लिया है उनके बारे में बताओ। तुमने जैसे देखो ऊपर बताया कि डीएवी कॉलेज से तुम पढ़े हो, तो उसके प्रिंसिपल का कौन नाम दे दो यहाँ पे, ताकि वो लोग कांटेक्ट कर सकें, क्रॉस चेक कर सकें तुम्हारी इन्फॉर्मेशन कि सही में तुम्हारे इतने मार्क्स आए थे या नहीं आए थे। तो कोई भी दो नाम यहाँ पर दे देना, अपने एक स्कूल के प्रिंसिपल का और एक कॉलेज के प्रिंसिपल का। फिर नीचे लिख दोगे यहाँ पर तिथि और स्थान, फिर यहाँ पर हस्ताक्षर लिख दोगे और उसके ऊपर अपना नाम। हस्ताक्षर लिखना है लेकिन उसके ऊपर साइन नहीं करना है, अपना नाम लिखना है, ठीक है। और तिथि इस तरह से ना लिख करके कैसे लिखोगे, ट्वेंटी एक्स एक्स हर बार। चलो इतने का ये रहा।
इसका स्क्रीनशॉट ले लो। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट Swavrit lekhan हमने देख लिया है। एक बार मैं तुम्हें सैंपल के लिए एक और स्क्रीनशॉट लेने बोल रहा हूँ, ले लो और एक बार रीड कर लेना, ठीक है, समझ में आ जाएगा कि कैसे लिखना होता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं अपने अगले लेखन की तरफ, Vigyapan lekhan यार, यानी कि एडवर्टीजमेंट। अब इसमें क्या ही देखना यार, तुम ये रोज देखते हो कि Vigyapan कैसे होता है। क्वेश्चन पहले देख लो कैसे दिया होगा। क्वेश्चन दिया होगा कि आपके बड़े भाई ने एक फ्रेंचाइजी कंपनी खोली है, वे उसके प्रचार प्रसार के लिए स्थानीय समाचार पत्र में उसका Vigyapan देना चाहते हैं। आप फाइनेंस कंपनी की ओर से सस्ती दरों पर ऋण की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए लगभग साठ शब्दों में Vigyapan तैयार कीजिए। देखो, सस्ती दरों में, सस्ते रेट में फाइनेंस सुविधा तुमको प्राप्त करवानी है, उसके लिए अपना प्रचार करना है। तो कुछ भी रैंडम नाम डाल दो, सबसे पहले बड़ा बड़ा सा हेडिंग में नाम होना चाहिए, जैसे अशोका फाइनेंस कंपनी, बहुत बड़ा सा नाम, ठीक है। फिर उसके नीचे प्रस्तुत करते हैं सस्ती दरों पर ऋण की सुविधा। देखो यही था ना क्वेश्चन में मेन ऑब्जेक्टिव, हमें क्या करना है, सस्ती दरों पर ऋण की सुविधा। तो बस पहले अपनी क्या रहेगी, सबसे पहले ऊपर अपना रहेगा नेम और उसके नीचे एम। एम का मतलब कि उसका पर्पस क्या है, पर्पस क्या है इसका, इसका मेन पर्पस क्या है कि वो सस्ती दरों पे ऋण की सुविधा उपलब्ध कराएगी। फिर साइड में ये यहाँ पर एक बनाना गोला, गोला ऐसे ड्रॉ करना, गोला ना ड्रॉ हो तो एक ऐसे काइट शेप, पेंटागॉन कुछ भी ड्रॉ कर लेना और उसके नीचे लिख देना कुछ ऐसा जैसे कि मुफ्त, ठीक है, या फिर ऐसे फ्री, फ्री, या फिर क्या लिख दोगे दस प्रतिशत ऑफ या पचास प्रतिशत छूट। यहाँ पर क्या लिखोगे, जल्दी कीजिए कहीं मौका छूट ना जाए, ठीक है। फिर इतना तुमने कर लिया, इतना करने के बाद इसको ऐसे इतना करने के बाद उसके नीचे लिखोगे विशेषताएं, क्या क्या चीज़ें हैं, आकर्षित ऑफर, तत्काल सुविधाएं, ईएमआई की सुविधा, निम्न ब्याज और कोई अतिरिक्त चार्ज नहीं। फिर एक थोड़ी सी लाइन डाल दिया, सस्ती दरों पर लोन उपलब्ध, शीघ्र संपर्क करें। और यहाँ पर कुछ अगर ड्राइंग बना सकते हो बना दो, सिक्के विक्के की सिंपल। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, नीचे कॉन्टैक्ट देना, संपर्क करें अशोक फाइनेंस कंपनी, मयूर विहार, दिल्ली। यहाँ पर अपना एक क्या कर सकते हो, नंबर दे सकते हो, नाइन वन सेवन टू, फिर एक्स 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 ऐसे करके कट कर देना नंबर। एक और एग्जाम्पल के लिए ये देख लो, ये ऊपर दे दिया छोटा सा पार्ट, ये हो गया मेन नाम, ठीक है। ऊपर छोटी सी क्या दे दी है, ये ये राइमिंग करती हुई लाइन दे दी, नीचे अपना नाम दे दिया, और जो मैंने बताया अपने मेन इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या क्या है, एक दो तीन चार, और ये देखो फोन नंबर दिया ना, इस तरह का अपना कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन जरूर से देना है। और इधर राइट पोर्शन पे थोड़े बहुत ड्राइंग अगर कर सकते हो तो कर देना। चलो अब बारी है Sandesh lekhan की, Sandesh lekhan कैसे लिखना होता है। क्वेश्चन कैसे देगा, आप किशोर कमर हैं, अरे आप कमल किशोर हैं, आपके मित्र का जन्म दिवस है, यानी कि तुम्हारे फ्रेंड का जन्म दिवस है, तुम्हारा नाम क्या है, कमल किशोर। इस अवसर पर बधाई देते हुए अपने मित्र को लगभग साठ शब्दों में शुभकामनाएं संदेश लिखिए। साठ शब्दों में शुभकामना संदेश लिखना है, किसके लिए, जन्मदिवस पे। किसके जन्मदिवस पे, अपने मित्र को। चलो तो उसके लिए ऐसा एक बॉक्स बना देना अपनी कॉपी पे, एक बिल्कुल साफ पेज ढूंढना, ऐसा एक ब्लॉक बॉक्स बना देना, ठीक है। अब क्या करना है बॉक्स में, बॉक्स में ऊपर हेडिंग डालनी है कि जन्म दिवस के बधाई हेतु शुभकामना संदेश। और फॉर्मेट क्या है, सबसे पहले रहेगा ये दो चीज, क्या है ऊपर, डेट नीचे टाइम। कैसे लिखोगे? दिनांक 30 अगस्त ट्वेंटी एक्स एक्स, समय दो बजे दोपहर या तीन बजे शाम या पाँच बजे शाम, ठीक है, शाम या दोपहर ऐसे मेंशन कर दोगे। और फिर चाहो तो ऐसे इसके बाद एक लाइन ऐसे छोड़ सकते हो और स्टार्ट कर दो यहाँ से। ये प्रिय मित्र, बहुत छोटा लिखना है उसके बाद, बहुत छोटा, कोई बॉडी और ये सब की जरूरत नहीं है बॉडी कंक्लूजन की, बहुत छोटा सा एक पैराग्राफ में। कल आपका जन्म दिवस है, अतः आपके जन्म दिवस पर आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। मैं ईश्वर से सदैव यही कामना करता हूँ कि आपके जीवन फूलो फलो महकते रहो, अच्छी लड़की पड़ जाए तुमसे और खुशियाँ, आगे बढ़ो, खुशियाँ हमेशा तुम्हारे कदम चूमे, तुम निरंतर प्रगति के मार्ग पर अग्रसर रहो और सफलता प्राप्त करो। ये लाइन याद कर लो, तुम निरंतर प्रगति के मार्ग पर अग्रसर रहो और सफलता प्राप्त करो, ये लाइन हर संदेश में डाल सकते हो। तुम्हारा मित्र कमल किशोर। दो टाइप के संदेश होते हैं, ये कौन सा था? शुभकामना संदेश, खुशी का संदेश। एक होता है शोक संदेश, तो उसमें थोड़ा सा सैड होकर दुख के साथ प्रस्तुत करना पड़ेगा अपना शोक संदेश, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमें देखना है कि नेक्स्ट क्या है। जैसे अगर मैं तुम्हें शोक संदेश का एग्जांपल दूं, स्क्रीनशॉट ले लो। देखो स्टार्ट कैसे किया, शोक संदेश, दिनांक लिख दिया, टाइम लिख दिया, फिर मान्यवर, अत्यंत दुख के साथ सूचित करना पड़ रहा है। कैसे स्टार्ट करोगे इस लाइन से? अत्यंत दुख के साथ सूचित करना पड़ रहा है क्या, मेरे दादाजी मनोज तिवारी, वाह वाह वाह, मनोज तिवारी जी आ गए, का स्वर्गवास, दिनांक इतने का हो चुका है। अब उसके लिए जो आगे का कार्यक्रम होता है उसके लिए तुमने लिखा है शोक संतृप्त, स्व शोक संतृप्त, क्या लिखा है उसके नीचे, स्वाति गर्ग तथा समस्त परिवार। इसका मतलब क्या है कि हम बहुत दुख से ये चीज बता पा रहे हैं आपको, ये वर्ड इंपॉर्टेंट याद कर लो। चलो Email lekhan पे, अब तुमने कभी ना कभी तो किसी ना किसी को email लिखा ही होगा, मुझे ही लिखे हैं कई लोग यार email तुम लोग लिखते रहते हो। अब Email lekhan तुम मुझे जो लिखते हो ना, इसके जगह इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दिया करो यार, इजीली पढ़ लूँगा, padhle dot akshay पे जाकर। खैर अपना प्रमोशन इग्नोर करते हुए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन एक बार रीड करो कैसे आएगा। आप पवन कुमार हैं, राजेंद्र नगर के निवासी हैं, आपके बिजली के बिल में अधिक राशि आई है जो पिछले महीनों से बहुत अधिक है। इसके लिए कार्यपालक अभियंता को बिजली के बिल संबंधी शिकायत के लिए लगभग 80 शब्दों में email लिखें। तुम्हारे यार बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आ गया है, ठीक है। अब इसके लिए तुमने क्या करना है, कंप्लेन करनी है, किसको, कार्यपालक अभियंता को, ठीक है। अब स्टार्ट कैसे करोगे, ये जो मैंने यहाँ पे लिया ये तो पूरा एग्जैक्टली यही फॉर्मेट ले लिया जैसा होता है किसमें, मेल में। मेल तुम करोगे ना किसी को तो ऐसा होता है, टू लिखता है, सब्जेक्ट लिखता है, फिर इंसर्ट वगैरह, लेकिन ये सब काटो, हमें वहाँ पे ये सब ड्रॉ नहीं करना है, ठीक है, ना ही ये सेंड बटन और डिस्कार्ड बटन। इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके ऊपर क्या लिखना है, ये जो मैं यहाँ बता रहा हूँ राइट साइड पे क्या लिखना है, खाली तीन चीज़। क्या क्या तीन चीज़, प्रेषक क्या है, प्रेषक, प्रेषिती या प्रेषिता और विषय। क्या मतलब है इसका, प्रेषक का मतलब होता है सेंडर, और सेंडर में अपना नाम नहीं लिखना है, अपना email आईडी लिखना है। क्या लिखोगे, जैसे मेरा अगर अक्षय लिखना होगा तो Akshay at the rate Gmail dot com, कुछ भी ऐसे रैंडम लिख दिया। फिर उसके बाद प्रेषिती क्या रहेगा, प्रेषिती होता है रिसीवर। तो अब रिसीवर क्या दिया यहाँ पर, यहाँ पर लिखा है बिजली के बिल में लिखना है, तो यहाँ पर कुछ भी लिख दो, कुछ भी वैसा बना के कि bill Delhi seven at the rate Gmail dot com. फिर विषय का मतलब होता है टॉपिक या फिर सब्जेक्ट। सब्जेक्ट बहुत छोटा सा लिखोगे। क्या है सब्जेक्ट? अत्यधिक राशि के, क्या लिखा है? अत्यधिक, अरे यार थोड़ी गंदी writing है, लिख देना अत्यधिक बिजली बिल के संदर्भ में। ये याद रखो, संदर्भ में, संदर्भ में का मतलब होता है उसके रिलेशन में, अत्यधिक बिजली बिल के संदर्भ में। क्या क्या लिखना है? सिर्फ ये तीन चीज। अब बस इस तीन चीज के नीचे एक लाइन छोड़ देना और यहां से स्टार्ट कर देना। कैसे स्टार्ट करोगे? सेवा में। कैसे? सेवा में कार्यपालक अभियंता, बिल्कुल वैसे जैसे तुम क्या करते हो, जैसे लेटर में लिखते हो, सेवा में कार्यपालक अभियंता विद्युत वितरण बोर्ड। फिर उसके बाद एक लाइन छोड़ सकते हो और यहां से लिख देना अगला महोदय, वो मेल है इसलिए महोदय या महोदय कुछ भी लिख सकते हो। फिर बहुत शॉर्ट एंड सिंपल भाषा में, ये बहुत ही शॉर्ट रहना चाहिए क्योंकि ये Email writing बहुत ही फॉर्मल writing होती है, बहुत शॉर्ट में लिखना है, ठीक है। मैं राजेंद्र नगर का निवासी हूँ, मेरे घर का बिल लगभग आठ सौ रुपये प्रति माह आता है। कितना मेरा आता था बिल? इस बार यह बिल बहुत ज़्यादा आया। कितना है? चौबीस सौ रुपये आ गया है, जिससे मैं परेशान हूँ। मेरे घर की बिजली खपत में कहीं कोई परेशानी नहीं हुई है, अतः इतने अधिक बिल का कोई कारण समझ नहीं आ रहा है। इस अत्यधिक राशि के बिल का भुगतान करना मेरे लिए संभव नहीं है। देखो कितनी सिंपल तरीके से बताया गया। ये नहीं कि मैं बहुत गरीब हूँ, मैं बहुत दुखी हूँ, ये सब नहीं। बताया जाए कि भाई मेरे यहाँ आठ सौ आता था लेकिन अब की बार ज़्यादा आ गया है, जिसके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ, जल्दी बताओ चलिए क्या करना है। आपसे प्रार्थना है कि आपका संबोधित, आपका संशोधित बिल भेजें ताकि मैं समय पर भुगतान कर सकूं। मतलब कि कृपया संशोधित बिल भेजें, इसका मतलब होता है कि सही बिल भेजें ताकि मैं भुगतान कर सकूं, क्योंकि ये तो बिल गलत आ गया है, इतना बिल का मैं भुगतान नहीं कर पाऊंगा। फिर उसके नीचे धन्यवाद भवदीय, क्योंकि ये मेल है, फीमेल होती तो भवदिया, और नीचे पवन कुमार, ठीक है, जो भी नाम है। अगर नाम नहीं दिया हुआ है तो क्या का खा गा, क्या फॉर्मेट है देखो ये रहा, स्क्रीनशॉट ले लो। क्या है फॉर्मेट? अरे कुछ फॉर्मेट नहीं है यार, यहाँ पे तीन चीज लिखनी है, प्रेषक, प्रेषित, विषय। फिर यहाँ से स्टार्ट कर देना लेटर, लेटर के जैसा बिल्कुल, सेवा में कार्यपालक अभियंता, फिर उसके बाद महोदय, फिर उसके नीचे धन्यवाद भवदीय पवन कुमार। चलो उसी तरीके एक और सैंपल के लिए स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले लो। ये पूरा बॉडी है, इसके ऊपर जो फॉर्मेट रहता है क्या रहता है, सेंडर, रिसीवर और सब्जेक्ट यानी विषय। चलो एक और Email lekhan का स्क्रीनशॉट यहाँ पर ले लो ताकि सैंपल की तरह रीड कर सको कि कैसे वर्ड्स का इंक्लूजन हमें करना है। अब हमने एक एक चीज देख लिया है, सारे के सारे writing section को कर दिया है स्वाहा। इसके बाद तुम्हें करना क्या है, ग्रामर की भी वीडियो डली हुई, जाकर देख लो। writing skills सारी तुमने देख ली, इंडिविजुअल वीडियोस भी पड़ी हुई है चैनल पर, telegram पर तुम्हें पीडीएफ मिल जाएगा। और करना क्या है, इस वीडियो की नोटिफिकेशन छेड़ दो कि अगली वीडियोस मिस ना हो। एंड then क्या, अबे जाना जा पढ़ ले।